नमस्कार मित्रों, स्वागत है आपका हमारे इस यूट्यूब चैनल पे। वजह कुछ भी रही हो, परीक्षा में खाली छोड़ दी ओएमआर शीट। जूनियर एडेड शिक्षक भर्ती विवादों में घिरते के साथ घिरते ही चली जा रही है। कोई ना कोई नया बवाल या कोई ना कोई नया प्रकरण सामने आता ही जा रहा है। एक नया प्रकरण आया है, चलिए देखते हैं क्या है ये नया प्रकरण। शून्य अंक पाने वालों के प्रत्यावेदन पर पीएनपी ने कराया सत्यापन। पूरी खबर देखते हैं भाई है क्या। तो जूनियर हाई स्कूल शिक्षक भर्ती परीक्षा में कुछ अभ्यर्थियों ने शून्य अंक मिलने पर उत्तर प्रदेश परीक्षा नियामक प्राधिकारी पीएनपी सचिव को प्रत्यावेदन देकर सवाल खड़े कर दिए थे। कुछ सफल हुए अभ्यर्थियों ने कम अंक मिलने की शिकायत की है। उनका दावा है कि सत्यापन कराने पर उनके कुछ अंक बढ़ जाएँगे, जिससे वह मेरिट में ऊपर हो जाएँगे। प्रत्यावेदन पर जाँच कराई गई तो करीब 20 मामले ऐसे सामने आए जिसमें अभ्यर्थियों ने रोल नंबर भरने के बाद ऑप्टिकल मार्क रीडर मतलब ओएमआर शीट की को खाली छोड़ दी थी। इसके अलावा कम अंक मिलने का दावा करने वाले सफल अभ्यर्थियों की शिकायतों को भी गंभीरता से लिया गया है। परीक्षा नियमन प्राधिकारी ने अशासकीय सहायता प्राप्त एडेड जूनियर स्कूल जो है उसमें प्रधानाध्यापक के 390 एवं सहायक अध्यापकों के 1504 पदों के लिए 17 अक्टूबर को सीसीटीवी की निगरानी में दो पालियों में परीक्षा कराई थी। 15 नवंबर को इसका परिणाम घोषित किया गया तो सहायक अध्यापक पद पर के लिए करीब पैंतालीस हज़ार सफल अभ्यर्थी घोषित किए गए और इसी तरह प्रधानाध्यापक पद के लिए करीब 1700 अभ्यर्थी सफल हुए। वेबसाइट पर अभ्यर्थियों ने परिणाम देख तो शून्य अंक मिलने पर आपत्ति जताई। ऐसा मामला बलिया की शिल्पी सिंह का भी रहा। विभागीय जानकारों के मुताबिक अभ्यर्थियों को प्रत्यावेदन के साथ कुछ और मामलों का सत्यापन पीएनपी ने परीक्षा एजेंसी से कराया तो पता चला कि करीब 20 अभ्यर्थियों ने ओएमआर शीट पर उत्तर दर्शाने वाले गोले निशान को पूरा सादा छोड़ दिया था। तो अब भाई देखना होगा क्या है असली ये मामला, क्यों खाली छोड़े गए, क्या वाकई में कोई उनकी सेटिंग रही थी पहले से कि खाली छोड़ देने के बाद ऊपर कोई कुछ उनके मार्क्स भर देगा या गोले भर देगा। वो तो पूरी जांच जब होगी, इस पर अगर एसटीएफ जांच कराई गई तो बात और खुलेगी, और एसटीएफ जांच ना करा के केवल पीएनपी तक ही ये अगर सीमित रहा तो ये बात यहीं पे दब जाएगी। देखते हैं कोई और खबरें आती हैं क्या, कोई और न्यूज़ मिलती है तो आप लोगों तक ज़रूर पहुंचाई जाएगी। देखते हैं जूनियर एडिड भर्ती वाकई में क्या विवादों का ही एक गढ़ रहेगा या फिर चुपचाप ये भर्ती कंप्लीट हो जाएगी। मेरिट की चिंता में कर रहे हैं शिकायत, तो ये भी पढ़ लेते हैं। तो परीक्षा नियामक अधिकारी सचिव संजय कुमार उपाध्याय ने बताया कि हाँ, जूनियर हाई स्कूल भर्ती में सफल हुए कुछ अभ्यर्थियों ने अंक कम मिलने की शिकायत की है। उन्होंने आशंका कि कुछ अंक बढ़ जाएंगे तो वो शिक्षा निदेशालय की ओर से तैयार की जाने वाली मेरिट में ऊपर आ जाएंगे, क्योंकि पदों पर चयन मेरिट के आधार पर किया जाएगा। ऐसे में अभ्यर्थियों को शिकायतों को सत्यापन सत्यापन कराने के लिए परीक्षा एजेंसी को भेजा जाएगा ताकि आ, आ, जो जो भी आशंकाएं हैं लोगों का, जो उनका समाधान किया जा सके। परिणाम पूरी निष्पक्षता के साथ जारी किया जाएगा। ये है बयान सचिव का। चलिए देखते हैं कितना समाधान होता है, कितनी निष्पक्षता रखी गई है, ये तो अभी कुछ समय में मालूम चल ही जाएगा। बाकी कोई भी न्यूज़ आप लोग के तक आएगी तो वो ज़रूर आप लोगों तक पहुंचने वाली है। लास्ट तक आपने देखा उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। कोई भी विचार हो, कुछ और जानकारी हो तो ज़रूर कमेंट में बताइएगा। Thank you and have a nice day.